Welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज, स्वागत है आप सभी साथियों का। साथियों, इस वीडियो में ऐसे क्वेश्चन लेकर आए हैं, टोटल 50 क्वेश्चंस देखेंगे। वो क्वेश्चन जो आपके 2023 में जितनी भी परीक्षाएं होंगी सब में आग लगा देगी। अंत तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। क्वेश्चनों का ऐसा सिलेक्शन और कहीं नहीं मिलेगा साथियों, क्योंकि काफ़ी एनालाइज के बाद विभिन्न परीक्षाओं में जो भी परीक्षाएं होती हैं, जो परीक्षाएं हो जाती हैं, उन्हीं के अकॉर्डिंग, उन्हीं के अनुसार हम आप लोगों के लिए क्वेश्चन को तैयार करते हैं। अंत तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। ये 50 क्वेश्चन है और 50 में से आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट आप कर सकते हैं ये आप हमें वीडियो के लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और अगर नहीं भी करेक्ट कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, इस वीडियो को दो बार देख लेना, सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, अग्नि मंदिर निम्नलिखित में से किस धर्म की पूजा की जगह है? तो देखिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पारसी धर्म की। बिल्कुल फास्ट करेंगे साथियों, ताकि आप लोगों को बोरिंग भी ना लगे और ज़्यादा टाइम भी ना लगे, ठीक है। तो सभी साथी लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी। देखिएगा, फिल्म और टीवी संस्थान भारत में कहाँ पर स्थित है? तो देखिएगा, टीवी, फिल्म और टीवी संस्थान भारत में कहाँ स्थित है? तो साथियों ये पुणे में स्थित है, पुणे महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओजोन परत इनमें से किसके कारण प्रतिबंधित होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही उत्तर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी, पराबैंगनी विकिरण के कारण। आगे देखिए, फलेरिया होने का क्या कारण होता है? तो देखिएगा, फलेरिया होने का क्या कारण होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मच्छर। Next question, Goa shipyard limited कब स्थापित किया गया था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1957 में, उन्नीस सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पोरुंथल नामक गांव निम्न में से कहां पर स्थित है? तो देखिएगा, पोरुंथल नामक गांव जो है साथियों ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। Option number D right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में अमोसी हवाई अड्डा स्थित है? देखिएगा, अमोसी हवाई अड्डा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। Option number A right answer है। स्वच्छ भारत मिशन कब प्रारंभ हुआ था? तो देखिए, स्वच्छ भारत मिशन जो है साथियों ये 2 अक्टूबर 2014 को प्रारंभ हुआ था। Option number A right answer है। निम्न में से कौन सा रोग का कारण जीवाणु नहीं है? इनमें से कौन सा रोग है जो बैक्टीरिया की वजह से नहीं होता है? तो देखिएगा, हैजा भी बैक्टीरिया के द्वारा यानी जीवाणु के द्वारा होता है, डिप्थीरिया भी बैक्टीरिया के द्वारा होता है, काली खांसी भी बैक्टीरिया के द्वारा ही होता है। लेकिन एड्स जो है साथियों ये वायरस के द्वारा होता है, विषाणु के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आगे देखिएगा, एकलव्य योजना संचालित की जाती है किसके द्वारा?
देखिएगा साथियों, एकलव्य योजना संचालित की जाती है भारत विकास परिषद के द्वारा। Option number A right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास प्रेमचंद ने लिखा है? तो देखिएगा Rangbhoomi. Option number A right answer होगा साथियों, रंगभूमि कर्मभूमि ये उपन्यास जो है मुंशी प्रेमचंद जी ने लिखा है, तो option number A right answer है। रबी की फसल नहीं है, इनमें से कौन सी रबी फसल नहीं है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो साथियों देखिएगा, चना, गेहूं, सरसों ये तीनों रबी फसल हैं, लेकिन मूंगफली खरीफ फसल है। Option number A right answer होगा मूंगफली। आगे देखिएगा, रेशम कीट की निम्न में से किस अवस्था में रेशम का स्राव होता है? राइट आंसर हो जाएगा साथियों लावा की अवस्था में। Larva option number B right answer है। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ स्थित है? तो देखिएगा, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जो है साथियों राजस्थान के जोधपुर में स्थित है और जोधपुर के आफरी में। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी ने इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक की रचना की? याद रखिएगा साथियों, मौलाना अबुल कलाम आजाद जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान नाम सबसे पहले किसने दिया था? देखिए राजस्थान का जो नाम है राजस्थान, इस नाम को किसने दिया था? याद रखना option number A right answer है कर्नल जेम्स टॉड ने। देखिएगा, पोलन स्टिलीज ये किस प्रकार की हवाएं हैं? तो साथियों पोलन स्टिलीज जो है ये शीत शुष्क हवा है। Option number C right answer है। इनमें से कौन भारतीय राजनीतिक विमान दुर्घटना में मारे गए थे? इनमें से कौन से भारतीय राजनीतिक हैं जो विमान दुर्घटना में मारे गए थे? साथियों देखिएगा, राइट आंसर हो जाएगा option number A Sanjay Gandhi. आगे देखिएगा, कंप्यूटर में परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? तो देखिएगा, कंप्यूटर में जो परमानेंट मेमोरी होता है उसको साथियों रोम बोलते हैं, ROM. Option number C right answer है रोम। इसका फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। एक देश जो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है मगर यूरो का प्रयोग नहीं करता है। देखिए यूरोपियन यूनियन में जितनी भी कंट्रीज है उन कंट्रीज की जो करेंसी है वो है यूरो, लेकिन इनमें से कौन सा कंट्री है जो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा तो है लेकिन वहाँ की करेंसी यूरो नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों ग्रेट ब्रिटेन, क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन की जो करेंसी है वह है साथियों पाउंड, है ना, पाउंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सिलेंडरों में भरकर खाना पकाने वाली गैस की आपूर्ति किस रूप में की जाती है? तो देखिएगा, सिलेंडरों में भरकर खाना पकाने वाली गैस की आपूर्ति किस रूप में की जाती है? तो तरल के रूप में। एलपीजी होता है, एलपीजी यानी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, लिक्विड यानी तरल। Option number D right answer है। आगे देखेंगे, निम्न में से किसे डायनासोर का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो साथियों देखिएगा, डायनासोर का कब्रिस्तान मैनीटाना को कहा जाता है। Option number A right answer है। निम्न ग्रहों में से कौन सा सूर्य की परिक्रमा में सबसे कम समय लेता है? इनमें से कौन सा ग्रह है जो सूर्य की परिक्रमा में सबसे कम समय लेता है? तो साथियों option number B right answer होगा बुध, क्योंकि बुध केवल 88 दिन में सूर्य की एक परिक्रमा कर लेता है। आगे देखिए, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मैक्सिको की खाड़ी। आगे देखिए, भारत में निम्नलिखित में से किसका विनियमन वायदा बाजार आयोग द्वारा किया जाता है?
राइट आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर बी वास्तु वायदा कारोबार का। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस भूराजस्व व्यवस्था को टोडरमल प्रणाली कहा जाता है? तो याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जब्ती प्रणाली को। Option number A right answer है। स्वेज नहर की लंबाई लगभग कितनी है? तो साथियों लगभग में स्वेज नहर की लंबाई जो है एक सौ तिरानवे किलोमीटर है। स्वेज नहर जो लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है। आगे देखिएगा, उकाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उकाई परियोजना कहाँ स्थित है? याद रखना साथियों, गुजरात में स्थित है और तापी नदी पर। तो गुजरात में तापी नदी पर option number B right answer है। आगे देखिए, नाभिकीय संयंत्र में कैडमियम छड़ों का उपयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? तो देखिएगा, नाभिकीय संयंत्र में कैडमियम छड़ों का उपयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, नियंत्रक के रूप में। Option number C right answer है। कौन मिस वर्ल्ड नहीं रही? इनमें से कौन कभी भी मिस वर्ल्ड नहीं रही? तो देखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है साथियों, कौन मिस वर्ल्ड नहीं रही? तो याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा साथियों सुष्मिता सेन, क्योंकि ये मिस यूनिवर्स थी ना कि मिस वर्ल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, श्रीलंका की मुख्य फसल कौन सी है जिसमें देश आत्मनिर्भर है? तो याद रखिएगा, option number A right answer है चावल। भारतीय तटरक्षक बल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? साथियों देखिएगा, भारतीय तटरक्षक बल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो साथियों ऑप्शन नंबर सी नई दिल्ली में। पृथ्वी ब्रह्मोस ये सभी डीआरडीओ भारत द्वारा निर्मित किसके उदाहरण हैं? तो देखिए पृथ्वी ब्रह्मोस ये सभी डीआरडीओ भारत के द्वारा मिसाइल प्रणाली के उदाहरण हैं। Option number A right answer है। भारत के किस गवर्नर जनरल ने इलाहाबाद और कार को अवध के अवध के नवाब के हाथों बेच दिया था? साथियों याद रखना रॉबर्ट क्लाइव ने। Option number D right answer है। कभी महात्मा गांधी के सहयोगी रहे, निम्न में से किसने उनसे अलग होकर एक उग्र आंदोलन की शुरुआत की थी? तो option number C right answer हो जाएगा ई बी रामास्वामी नायकर जी ने। सीमांत गांधी किसका उपनाम था? तो साथियों सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान का उपनाम था। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से किस देश ने अपना अब तक का सबसे बाधा मिसाइल युद्धपोत उतारा है जिसका नाम है तुओचियांग? साथ ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ताइवान। विश्व पर्यावरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिएगा विश्व पर्यावरण दिवस जो है साथियों 5 जून को मनाया जाता है। Option number A right answer है। आम आदमी पार्टी यानी आपका गठन 26 नवंबर 2012 को दिल्ली के किस जगह पर हुआ था? तो याद रखना जंतर मंतर में। Option number B right answer होगा जंतर मंतर दिल्ली। इनमें से कौन सा शहर महाराष्ट्र का मुख्य शहर नहीं है? तो साथियों महाराष्ट्र का मुख्य शहर अकोला भी है, अमरावती भी है, नांदेड़ भी है, लेकिन गांधीनगर नहीं है। गांधीनगर तो गुजरात में है। आगे देखिएगा चीन और भारत के बीच युद्ध कब से कब तक हुआ था? देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को शुरू हुआ था, जो 21 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को हुआ था, यानी करीब एक महीने तक युद्ध चला था। आगे देखिए जहांगीर किसके पुत्र थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अकबर के।
अकबर के पुत्र थे जहांगीर। आगे देखिएगा, 2005 में आई बॉलीवुड फिल्म स्वदेश के लिए फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा, देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शाहरुख खान को। आगे देखिएगा, निम्न में से कौन सा देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी सार्क का सदस्य देश नहीं है? साथियों देखिएगा, मालदीव, नेपाल और पाकिस्तान तो है लेकिन फिलीपींस नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी फिलीपींस इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिएगा 2017 में पैंसठवीं दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किस अभिनेता को सम्मानित किया गया था? तो साथियों पैंसठवीं दादा साहेब फाल्के पुरस्कार विनोद खन्ना को मिला था। Option number B right answer है। पुस्तक कश्मीर दी वाजपेयी ईयर्स नामक किस लेखक के द्वारा लिखी गई है? याद रखिएगा साथियों, कश्मीर पुस्तक दी वाजपेयी ईयर्स नामक पुस्तक जो है एस एस दुलत के द्वारा लिखी गई है। Option number C right answer है। केंद्रीय जीएसटी कानून को भारत के राष्ट्रपति के द्वारा कब सहमति प्रदान हुई थी? साथियों याद रखना 12 अप्रैल 2017 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी बीमारी हैजा पैचिस आंत ज्वर में विषाणु के कारण होता है? तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर पोलियो होना चाहिए था, पोलियो है ना, पोलियो याद रखना, option number C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रैंक विट्टल के द्वारा निम्न में से किसका आविष्कार किया गया था? तो देखिए फ्रैंक विट्टल ने किसका आविष्कार किया था साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जेट इंजन का। Option number A right answer है। दांतों की वर्धित छवि को देखने के लिए दंत चिकित्सकों के द्वारा किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो याद रखना अवतल दर्पण का। Option number C right answer है। आगे देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा पीने, धोने, खाना पकाने और उचित स्वच्छता को बनाए रखने के लिए अनुशंसित न्यूनतम पानी की मात्रा प्रति व्यक्ति प्रतिदिन कितने लीटर है? तो याद रखना 50 litre. Option number A right answer है। चलिए वीडियो को सभी साथी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना। चैनल के अंदर बहुत सारी वीडियोस टॉपिक वाइज भी मैंने अपलोड कर दी है, आप लोग जाइए और सभी साथी देख लीजिए। साथियों हमारा बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड कराना यही उद्देश्य है और आपको आपके मंजिल तक पहुंचाना ही हमारा उद्देश्य है। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।